Hello friends, welcome to my channel good food good life. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी सी सब्जी, जिसको हम दही के आलू और या फिर मट्ठे के आलू भी बोलते हैं। और ये बहुत ही अच्छी लगती है और हमारे यहाँ तो ये हर छोटे मोटे फंक्शन में या फिर शादी में तो आपको ज़रूर ही मिलेगी। ये हमारे यहाँ की फेमस सब्जी है। तो फ्रेंड्स आइए इसको बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ हमने लिया है उबला हुआ आलू और इसको हमने छील लिया है और इस तरह से फोड़ लिया है। इसको हम फोड़ लेंगे, काटेंगे नहीं, क्योंकि फोड़े हुए आलू की सब्जी बहुत अच्छी बनती है। और यहाँ हमने लिया है खट्टा दही, इसको हम छान लेंगे या फिर फेंट लेंगे। अब हम भगोने में तेल को गर्म करेंगे। हम इसको खुला हुआ ही पकाएंगे, तो हम भगोने में बनाएंगे तो अच्छी बनेगी सब्जी। और तेल गर्म हो गया, अब हम इसमें डालेंगे हींग और जीरा। अब डालेंगे उबला हुआ आलू, इसको मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। ये सब्जी बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है। इसको आप गर्मा गर्म रोटी के साथ खाइए, पराठा के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है और समय भी नहीं लगता बनने में और बिल्कुल सिंपल भी लगती है और अच्छी भी बहुत लगती है। अब हम इसमें फेंटा हुआ दही डाल देंगे। याद रहे दही खट्टा होना चाहिए, तभी सब्जी अच्छी लगेगी। और हम इसको बराबर चलाते रहेंगे जब तक एक उबाल नहीं आ जाएगा, तब तक हम आप इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट जाएगा और सब्जी अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए हम बराबर चलाएंगे। तो देखिए हमने सब्जी को बराबर इसी तरह से चलाते हैं और सब्जी में एक उबाल आ गया। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी। हल्दी हम बिल्कुल थोड़ी ही डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, मसाला हम बिल्कुल थोड़े थोड़े ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और अब हमने इसमें डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर और इसको हम फिर से मिक्स करेंगे और इसको अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। और जब तक इसको पकाएंगे, जब तक ऊपर इसके दही के ऊपर मलाई नहीं आ जाती, तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। अब हमने डाल दिया इसमें हरी मिर्च कटी हुई और इसको मिक्स करेंगे और इस तरह से ऊपर इसके मलाई आ जाएगी तो हम समझ जाएंगे सब्जी हमारी एकदम परफेक्ट बन गई। फिर हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए सब्जी पक गई है और सब्जी हमारी गाढ़ी भी हो गई है और देखिए अभी भी उबल रही है, लेकिन मैंने इसको जब मसाला डालने के बाद मैंने इसको चलाना बंद कर दिया, तो इसको मैंने बिल्कुल गैस का फ्लेम कम करके इसको मैंने ऐसे ही थोड़ा सा प्लेट ढककर इसको पकने दिया था। और अब सब्जी हमारी बन गई है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाले से बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है सब्जी का। और अब हम डालेंगे इसके ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिया से सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आता है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो matha ke aloo बनकर तैयार है। इसको आप ज़रूर ट्राई करके देखना और बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।
टेस्टी टेस्टी matha ke aloo बनकर तैयार है। गर्मा गर्म रोटी के साथ खाइए, पराठा के साथ खाइए, बहुत ही यम्मी लगती है। या फिर आप इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं तो भी बहुत अच्छी लगती है। सिंपल खाइए, मज़ा आ जाता है खाने में इसको। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना अगर आपने कभी नहीं बनाई है तो। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, bye bye.